जय हिंद साथियों, बात करने वाले हैं SSC GD के सिलेबस के बारे में। क्या पढ़ें और किस तरीके से पढ़ें कि आपका सिलेक्शन अच्छे पद पर हो जाए। तो सबसे पहले SSC GD में रीजनिंग के जो है 25 क्वेश्चन आते हैं, जीके के जो हैं और करंट अफेयर्स 25 क्वेश्चन होते हैं, मैथ 25 क्वेश्चन और हिंदी या इंग्लिश कोई एक करना होता है जो कि 25 क्वेश्चन का होता है। तो सब मिलाकर कितने होते हैं, 100 क्वेश्चन होते हैं, आपको 90 मिनट मिलता है। तो रीजनिंग में 25 में से आप अगर 20 कर लेते हैं, माइनस मार्किंग होती है। जीके में आप मान लीजिए 15 कर लेते हैं और मैथ्स में 20 क्वेश्चन कर लेते हैं और हिंदी या इंग्लिश में आप जो भी आपका अच्छा है उसे ही, हिंदी ज़्यादा आसान आता है तो हिंदी में मान लेते हैं आप 22-23 सब लोग कर लेते हैं लड़के, सब मिला दीजिए पाँच तीन आठ, सेवेंटी एट क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन है काफ़ी अच्छा क्वेश्चन माना जाता है। 75 से प्लस 75 नंबर से अधिक आपका आता है तो आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा, मेरा विश्वास है, मानिए, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग का है, कितना है 0.25, इसका मतलब 1/4 जो है निगेटिव मार्किंग दिया है इसमें निगेटिव। तो साथियों आपको सबसे ज़्यादा फोकस जो है रीजनिंग पर करना है और मैथ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन के महत्वपूर्ण भूमिका जो है मैथ और रीजनिंग ही निभाते हैं, तो इनको काफ़ी अच्छी तरह से तैयारी करिए। हिंदी काफ़ी आसान आता है, 5 7 10 चैप्टर हैं, उन्हीं से क्वेश्चन अगली बार देखने को मिला था, ठीक है। तो आप पढ़ते रहिए और बढ़िया से तैयारी करिए, क्योंकि प्रत्येक क्वेश्चन जो एक नंबर का होता है और निगेटिव मार्किंग इस बार दिया गया है। अगली बार जो था माइनस मार्किंग नहीं था, इसकी वजह से मेरिट थोड़ी हाई चली गई थी, कहीं कहीं तो 80 चली गई थी, 82 चली गई थी, लेकिन कहीं कहीं 70 पर ही थी। तो इस बार सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है निगेटिव मार्किंग, तो इस पर ज़्यादा फोकस करिएगा। कम से कम गलतियां हों, 1 से 2 क्वेश्चन, 3 क्वेश्चन, 4 क्वेश्चन, इससे अधिक गलतियां न करें, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और आप प्रैक्टिस करते रहिए और पढ़ते रहिए। अगला वीडियो जो है आपका हिंदी का कौन-कौन से टॉपिक से हिंदी क्वेश्चन आते हैं और कितने आते हैं, इस पर वीडियो लेकर आ रहे हैं। वीडियो देखने के लिए जय हिंद।